सो हेलो दोस्तों, एक अन्य वीडियो के साथ मैं हाजिर हो चुकी हूँ आपके सामने और डिटेल बताएंगे Surajkund mela 2023 जो अब फरवरी में जो है लगने वाला है, छत्तीसवां ये surajkund mela होने वाला है। तो बहुत सारे क्वेश्चंस जो आपके माइंड में आ रहे होंगे कि क्या टिकट होने वाली है, कहाँ से एंट्री होगी और कहाँ पे पार्किंग होगी, कौन सी थीम होगी। तो चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं और दिखाते हैं आपको कि क्या कुछ होने वाला है सूरजकुंड मेले में 2023 में, छत्तीसवें सूरजकुंड मेले में खास। तो सबसे पहले शुरुआत कर लेते हैं कि ये लगेगा एक फरवरी से 16 फरवरी तक ये जो है मेला आयोजित हो चुका है सूरजकुंड में। तो प्रबंध जो है सरकार ने अब की बार पूरे के पूरे कर चुके हैं, पुलिस की ड्यूटी लग चुकी है, ब्लैक कमांडोज भी आ चुके हैं। सूरजकुंड मेले की अगर बात करें तो अब की बार जो है भारी संख्या में जो है लोग जो है देखने के लिए आएंगे। यहाँ पे एक फरवरी से लेकर 16 फरवरी तक कुछ अनुमान लगाया जा रहा है कि कुछ लोग बोल रहे हैं कि 3 फरवरी से 19 फरवरी तक जो है अब की बार का छत्तीसवां surajkund mela जो है लगाया जाएगा। उन्नीस सौ सतासी से लेकर शिल्पकार जो है इस मेले में जो है लगातार भाग ले रहे हैं। हर बार जो है शिल्पकार अपनी नई शिल्प कला का प्रदर्शन जो है शिल्प का शिल्प मेले में यानी सूरजकुंड मेले में कर रहे हैं। कब कहाँ से लगेगा, कब लगेगा? छत्तीसवां सूरजकुंड इंटरनेशनल क्राफ्ट मेला इस साल एक फरवरी से 16 फरवरी तक लग रहा है। और ये देखिए साउथ ईस्ट से अगर हम बात करें तो साउथ ईस्ट से लगभग 8 किलोमीटर दूर फरीदाबाद के सूरजकुंड में आयोजित किया जा रहा है surajkund mela. हर साल ये यहीं पर लगता है। और अगर timing की बात करें तो सुबह साढ़े दस बजे से लेकर रात के साढ़े नौ बजे तक जो है सूरजकुंड मेले का टाइम रहता है। और अगर टिकट्स की बात करें तो टिकट्स रहेंगी सप्ताह में, सप्ताह के दिनों में अगर वीकेंड को छोड़ कर लेते हैं तो एक सौ बीस रुपये यानी मंडे टू फ्राइडे। अगर सैटरडे और संडे की बात करते हैं तो एक सौ अस्सी रुपये जो है सूरजकुंड मेले की टिकट रहने वाली है। और अगर थीम की बात करें तो थीम जो है हर बार दिलचस्प, दिल थामने वाली हो जाती है। और अब की बार की जो थीम की अगर बात करें तो पूर्वोत्तर राज्य के, पूर्वोत्तर क्षेत्र के आठ के आठ राज्य जो हैं अब की बार थीम बनी हुई है पूर्वोत्तर क्षेत्र से। और अगर पूरे साल की शिल्प कला की बात करें तो पूरा का पूरा जो हमारा भारतवर्ष है वहाँ से अलग अलग राज्यों से, अलग अलग डिस्ट्रिक्ट्स से जो है शिल्पकार अपनी शिल्प कला का प्रदर्शन करते हैं और बहुत ही प्यारी सी वहाँ का झलक जो है देखने को मिल सकती है। अगर आप मेट्रो स्टेशन से आना चाहते हो तो आपको बदरपुर का मेट्रो स्टेशन जो है सबसे नज़दीक पड़ेगा और वहाँ से आपको ऑटो, ई रिक्शा, उबर या फिर बसेस वगैरह का पूरा का पूरा प्रबंध जो है सरकार ने पहले ही कर लिया है, क्योंकि अभी जो है ये एक या दो दिनों में ही इंटरनेशनल क्राफ्ट मेला जो है फरीदाबाद सूरजकुंड का जो लगने वाला है। अपने व्हीकल से अगर आने की सोच रहे हो तो चाहे दिल्ली, नोएडा, गुड़गांव ज़िले में टैक्सी बुक हो सकती हैं और पूरी की पूरी सुविधा जो है आपको अब की बार हरियाणा सरकार ने देने की सोच ली है और किसी भी प्रकार की लापरवाही बरती नहीं जाएगी। अगर आप मेट्रो से आना चाहते तो हमने पहले ही बता दिया, डेढ़ साढ़े चार किलोमीटर रहेगा हमारा बदरपुर मेट्रो स्टेशन। तुगलकाबाद मेट्रो स्टेशन पर भी आप उतर कर ये सारी सुविधाएं जो है प्राप्त कर सकते हो। और मेल और अगर बात करें कि कौन कौन से विदेशी देश जो हैं हमारे इस अंतर्राष्ट्रीय क्राफ्ट मेले में जो है भाग लेने वाले, तो अब की बार और मेलों की तुलना में और दे और सालों की तुलना में अब की बार जो है 45 देश के विदेशी आर्टिस्ट, 45 देशों के विदेशी आर्टिस्ट जो हैं अब की बार जो है सूरजकुंड मेले में भाग दे रहे हैं। अगर बात करें रिपोर्ट्स की, नोएडा सिन्हा ने कहा कि ये अंतर्राष्ट्रीय सूरजकुंड मेला भारत की समृद्ध संस्कृति विरासत का प्रतीक है। ऐसे में तैयारियों में किसी भी प्रकार की कमी नहीं रह, रह सकती और 45 देशों के विदेशी आर्टिस्ट जो है भाग लेने की अब की बार उम्मीद जताई जा रही है, जो कि पिछले साल की तुलना में दोगुनी कीमत हो, दोगुनी संख्या जो है अब की बार है। तो अगर आप अपने व्हीकल से आ रहे हो तो आपको पार्किंग की कोई भी दिक्कत नहीं होने वाली, क्योंकि जो कोई मेले में जाता है उनको पहले से ही पता होता है। पार्किंग आपको हर गेट के ही साइड में जो है साथ में ही बहुत ही ज़्यादा जगह पर मिल जाएगी। जैसे स्कूल्स वालों के बच्चे आते हैं या फिर कहीं बाहर से भी आते हैं टूरिस्ट वगैरह, तो अगर आप अपने व्हीकल से आ रहे हो या फिर ट्रैवलिंग करके आ रहे हो तो आपको पार्किंग की किसी भी प्रकार की ये समस्या नहीं होने वाली। हर जगह पे, हर गेट पे आपको पार्किंग जो है देखने को मिल जाएगी और आप इजीली पार्किंग का यूज़ भी कर सकते हो। और अगर उनकी बात करेंगे तो पार्किंग चार्ज रहेगा फिफ्टी रुपीज़ से स्टार्टिंग होकर, जैसे fifty rupees two we two wheeler का हो जाएगा, टू टायर वालों का, जैसे स्कूटी हो गई, बाइक्स हो गई। और अगर आप बड़े वाहन लेके आ रहे हो तो उसका जो है चार्जिंग जो है बढ़ जाएगा। और अब की बार अगर बात करें तो बहुत ही यूनिक यूनिक सा कलेक्शन जो है आपको देखने को मिलेगा। और अगर हम बात करें स्कूली बच्चों की, तो स्कूली बच्चों के लिए ये एयर ये जो आर्ट एंड क्राफ्ट का मेला होता है फ्री होता है। जैसे गवर्नमेंट्स के अगर बच्चे आते हैं, स्कूली यूनिफॉर्म में अगर बच्चे आते हैं तो वो वहाँ पे जाके अपने स्कूल का रिकॉर्ड जमा करवा के कि कितने बच्चे आए हैं और कैसे आए हैं, टीचर्स वगैरह आए हैं, तो उनका कोई भी चार्ज नहीं लगता है। हर बार की तरह इस साल भी जो है स्कूली बच्चों का चार्ज जो है ज़ीरो परसेंट लगेगा अगर आप गवर्नमेंट स्कूल से आ रहे हो तो। प्राइवेट स्कूल्स वालों के लिए भी अलग से फैकल्टीज जो है अलग से अलग से जो सुविधाएं जो है प्राप्त प्रदान की गई हैं।
अगर साफ़ सफाई के ध्यान की अगर बात करें तो अब की बार साफ़ सफाई का अलग से ध्यान रखा गया है। सफाई कर्मचारियों को पहले से ही नियुक्ति दे दी गई है। हर जगह पे आपको सफाई कर्मचारी जो है देखने को मिल जाएंगे। अगर बात करें फूड की, फूड से रिलेटेड, तो फूड जो है आपको हर बार की तुलना में अब की बार जो है दोगुनी संख्या में दोगुनी जगह पे आपको फूड कार्ट्स जो है देखने को मिल जाएंगे। हर जगह पे आपको अलग अलग किस्म के फूड्स, जैसे स्पेशल प्रसिद्ध फूड्स हो गए, जैसे गोहाना की जलेबियाँ हो गई, मातूराम की बहुत ही सुप्रसिद्ध जलेबियाँ जो है आपको वहाँ पे आप उसका लुत्फ उठा सकते हो। और अब की बार एक और सबसे अलग जो है प्रोग्राम जो आयोजित किया गया है, आप वहाँ पे हर रोज़ उसका आनंद ले सकते हो, उसका लुत्फ उठा सकते हो। अगर आप वीआईपी हो तो आप डायरेक्ट जाके उसका लुत्फ उठा सकते हो, नहीं तो पूरा मेला घूम के भी वहाँ पे जाके उस चीज़ का आप लुत्फ उठा सकते हो। तो आगाज़ हो चुका है अब की बार के छत्तीसवें सूरजकुंड मेले का, और उसके साथ ही हम बता देते हैं कि क्या कुछ होने वाला है खास। तो अगर आप वीआईपी गेट से एंटर करते हो तो आपको साइड में ही एक चौपाल दिख जाएगी, जहां पे आप हुक्के का खुले में आनंद लुत्फ उठा सकते हो, पगड़ियां बांध सकते हो। प्रॉपर जो हरियाणा की थीम होने वाली है ये आपको वीआईपी गेट पे मिलेगी और कहीं गेट्स पे आपको नहीं मिलेगी। आप पगड़ी बांध के हुक्के का लुत्फ उठा सकते हो खुले में सरेआम, और अपने यार दोस्तों के साथ वहाँ पे पूरी की पूरी इंजॉयमेंट कर सकते हो। अब की बार हो चुका है हरियाणा की थीम, हरियाणा की थीम नहीं बोल सकते इसको, हरियाणा की प्रॉपर जो होती है। अब की बार जो युवा जो उभर रहे हैं उनको हुक्के का लुत्फ उठाने का पूरा का पूरा मौका दिया जा चुका है। नहीं तो पहले की तुलना में पहले ऐसा नहीं होता था, पहले पगड़ियाँ बांधी जाती थी और पूरे के पूरे मेले में आप पगड़ियाँ बांध के रह सकते हो। पगड़ियाँ तो अब की बार भी बांध सकते हो, लेकिन हुक्के का आनंद आप वहीं पे चौपाल में जाके प्रॉपर ले सकते हो और बहुत ही ना अलग सा आपको नज़ारा देखने को मिलेगा। और अपने अपने राज्य की, जैसे हरियाणा हो गया, राजस्थान हो गया, पूरा का पूरे इंडिया से जो 28 राज्यों से अब की बार आए हैं, उनकी पूरी की पूरी कल्चर का आप आनंद उठा सकते हो। और अब की बार जो अगर बात करें तो 25 साल में जो है पूर्वोत्तर के जो 8 राज्य जो है अब की बार थीम में बने हुए हैं और उन्होंने पहली बार इस मेले में शिरकत की है। 25 साल पहले उन्होंने शिरकत की थी और अब 25 साल बाद में अब वो जो मेले में शिरकत कर रहे हैं और उन्हीं को जो है थीम का जो है जिम्मा दिया गया है। तो थीम भी बहुत यूनिक होने वाली है। जैसे ही मेले का उद्घाटन होगा वैसे ही आपको थीम के बारे में बता दिया जाएगा कि क्या कुछ जो है थीम में होने वाला है और कौन से गेट पे क्या कुछ थीम बनी हुई है। तो चैनल पे बने रहे और वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखें, क्योंकि वीडियो जो ये शूट की गई है अभी ये वैसे शूट की गई है। अभी जो मेले में जो शिल्पकार आए हुए हैं वो जो है अपनी स्टॉल्स लगाना शुरू हो चुके हैं। पहले से ही बीस या पच्चीस दिन पहले ही उनका जो है पूरा का पूरा ग्रुप आ जाता है। उनकी स्टॉल्स जो है लगनी शुरू हो जाती हैं, क्योंकि उन्हें भी टाइम लगता है अपनी जगह सेट करने का, अपने माल को जो वो दिखाना चाहते हैं उनको सेट करने का। तो पूरा का पूरा जो है अब की बार हरियाणा सरकार ने बंदोबस्त कर दिया है और पुलिस की निगरानी लगातार चली हुई है। मेले में किसी भी प्रकार की हुड़दंगबाजी या किसी भी प्रकार की कोई भी दुविधा ना आए, इस बात का पूरा का पूरा ख्याल रखा गया है और बहुत ही ना सुविधा होने वाली है। लोगों को इस बार किसी भी प्रकार का परेशानी का सामना नहीं करना पड़ेगा। और पूरी की पूरी जो फोर्स जो है, आर्मी जो है, अब की बार मेले में पहले से ही शिरकत में आ चुकी है और इतने प्यारे प्यारे जो है आपको शिल्प के नज़ारे अब की बार जो देखने को मिलेंगे, शायद ही के पहले कभी देखने को मिले होंगे। हस्तकला का ऐसा प्रदर्शन, नृत्य कला का ऐसा प्रदर्शन आपको किसी भी मेले में देखने को नहीं मिल रहा इतनी कम कीमतों पर। और पूरा का पूरा अगर हम बात करें हस्तकला की और नृत्य कला की, तो हर रोज़ जो है चौपाल में अलग अलग स्टेट्स के, अलग अलग राज्यों के प्रदर्शन जो है होते रहते हैं। जैसे पंजाब का भांगड़ा हो गया, राजस्थान का राजस्थान का डांस हो, नृत्य हो गया अलग से, गुजरात का गरबा हो गया, कथक और पूरा का पूरा भोजपुरी हो गया, हरियाणा का डांस हो गया, पूरा का पूरा जो है चौपाल जो है शाम के पाँच बजे से लेकर रात के आठ, साढ़े आठ बजे तक जो है ढोल नगाड़ों से गूंजती रहती है। यहाँ पे प्रदर्शन जो आपको अलग अलग दिन अलग अलग राज्यों से देखने को मिलेगा, आपको ऐसा नज़ारा कहीं पर भी देखने को नहीं मिलेगा। शाम के अगर टाइम की बात करें तो ये नज़ारा जो है रात के अगर रात में अगर आप जाने की सोच रहे हो तो आपको भव्य नज़ारा जो है लाइटों का और फिर अलग अलग जगह की जो है यहाँ पे लगी हुई हैं, स्टॉल्स जो लगी हुई हैं, अलग ही दृश्य देखने को मिलता है। क्योंकि यहाँ पर जो लोग जाते हैं वो मोस्टली शाम के ही टाइम जाते हैं। लेकिन अगर आप अपने मन की शांति के लिए या फिर पूरा का पूरा मेला घूमना चाहते हो तो भाई सुबह सुबह जल्दी निकल जाइए, क्योंकि मेला जो है बहुत ही ज़्यादा जगह में लगा हुआ है और थक जाओगे तो बैठने के लिए भी सीट्स वगैरह आपको वहाँ पे हर जगह पर देखने को मिल जाएगी। खाने के भूख लगी है तो खाने के लिए खाना मिल जाएगा और मन नहीं भरेगा इस मेले को देखते हुए, क्योंकि ऐसे ऐसे शिल्पकार जो है अपनी कला का प्रदर्शन कर रहे हैं।
तो चलिए वीडियो को यहीं करते हैं अंत, और वीडियो अच्छी लगी हो तो जल्दी से लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दीजिए। आपको प्रॉपर पूरी जानकारी जो है मिल गई होगी कई कब से कब तक लगेगा। एक और ब्रीफ दे देते हैं। मेला जो है लगने वाला है एक फरवरी से सोलह फरवरी तक। एक्सटेंड होके अगर एक्सटेंड होता है बाई चांस तो लगेगा मेला तीन फरवरी से उन्नीस फरवरी तक। और अगर बात कर लें टिकट्स की तो वीक एंड पे टिकट रहेगी वन एटी रुपीज़ को, और वीक एंड के बिना टिकट रहेगी यानी मंडे टू फ्राइडे टिकट रहेगी वन ट्वेंटी की। और अगर आप मेट्रो से आना चाहते हो तो मेट्रो की अगर बात करें तो तुगलकाबाद और बदरपुर बॉर्डर रहेगा आपके बिल्कुल निकट, और वहाँ पे ई रिक्शा, ऑटो, बसेस और कैब वगैरह की प्रॉपर सुविधा जो है हरियाणा सरकार ने पहले से ही बंदोबस्त कर दिया गया है। आपको वहाँ से कोई दिक्कत नहीं होने वाली। वो डायरेक्ट आपको साढ़े चार किलोमीटर की दूरी तय करके आपको सूरजकुंड मेले के मेन गेट पर जो है उतार देंगे। वहाँ से आप एंट्री कर सकते हो। अगर आप आ रहे हो अपने व्हीकल से तो भाई जल्दी आ जाइएगा, क्योंकि शाम के टाइम रश बहुत हो जाता है और का भारी मात्रा में आपको ट्रैफिक का सामना करना पड़ सकता है। पार्किंग की सुविधा की अगर बात करें तो हर गेट पे अगर आप वीआईपी से भी आ रहे हो तो भी आपको पार्किंग की सुविधा हर गेट के पास में ही, बिल्कुल पास में ही देखने को मिल जाएगी। पचास रुपये से स्टार्टिंग हो जाती है पार्किंग की। और अगर बात करें कि क्या कुछ होने वाली है थीम, तो अब की माँ अब की बार के मेले की थीम होने वाली है पूर्वोत्तर के आठ राज्य, जो कि 25 साल बाद शिरकत कर रहे हैं छत्तीसवें सूरजकुंड मेले में। तो चलिए वीडियो को करते हैं ख़त्म और मिलते हैं एक और नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद। और पूरी की पूरी वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। और पहले दिन से स्टार्टिंग हो जाएगी हमारी वीडियो आनी कि क्या कुछ होने वाला है और ख़ास। तो चलिए बाय बाय।
So.